नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आज की होने वाली है क्योंकि आज एचडीएफसी बैंक का रिजल्ट भी आया है, कल बैंक निफ्टी की तबाही भी है, लेकिन उसके पहले एक ज़रूरी सूचना आप सभी लोगों के लिए। देखिए, कल हम लोग 9 बजे से 1 बजे तक स्पेशल लाइव ट्रेडिंग करेंगे, जिसके अंदर हम लोग ये जज करेंगे मार्केट का बिहेवियर क्या है। वन डे रहेगा, एक दिन का केवल प्रोग्राम है, जिसका रजिस्ट्रेशन लिंक मैंने नीचे दे रखा है। अब ये किसके लिए ज़रूरी है? उन सभी लोगों के लिए जो लाइव मार्केट में डेटा रीडिंग सीखना चाहते हैं, ये सीखना चाहते हैं कि भाई ये अगर पर्टिकुलर चीज़ चल रही है तो क्यों चल रही है, इस पर्टिकुलर चीज़ को एनालिसिस में हम कैसे लाएं। तो कल नौ साढ़े नौ बजे से लेके एक डेढ़ बजे तक हम लोग की एक्सपायरी भी स्पेशल लाइव है और कल थोड़ा HDFC bank का रिजल्ट भी आया है, तो दोनों चीज़ों को कंबाइन करके जूम सेशन रहेगा। रजिस्ट्रेशन केवल 12 बजे तक ओपन है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है। जिसको भी रजिस्ट्रेशन करना है जूम ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, वहीं पर क्लासेस होगी, आपको मेल आ जाएगा सुबह साढ़े नौ बजे से लेके एक बजे तक। अब चलिए वीडियो पर वापस आते हैं। वीडियो के अंदर आप देख पा रहे होगे कि बैंक निफ्टी ने आज एक इनडिसिसिव कैंडल बनाया है। वो इनडिसिसिव कैंडल कल के लिए एक धमाका भी हो सकता है और कल के लिए एक वर्स्ट सिचुएशन भी हो सकता है। मैं दोनों यहां पर कंसिडर करके चल रहा हूं। अभी देखोगे आप तो दो दिन से तीन दिन से फिलहाल मार्केट के अंदर क्या हो रहा है कि एक अप साइड का मूवमेंट, यहाँ नीचे से अगर आप देखोगे तो एक अप साइड का मूवमेंट आ रहा है, one candle, two candle, three candle, four candle, मतलब हर कैंडल अपने प्रीवियस डे हाई को ब्रेक कर रहा है। आज का कैंडल भी ब्रेक किया, लेकिन आज मार्केट में कुछ इसने ऐसा सेंस किया दोस्तों, ऐसा कुछ सेंस किया है जिसकी वजह से आज यहां पर इनडिसिसिव कैंडल बना। मींस कि हमें कल के दिन एक ट्रेंडिंग मूवमेंट देखने को बहुत क्लियर मिल सकता है। तो इसीलिए मैंने लाइव का थोड़ा सा प्लान आउट भी किया ताकि आपके साथ मैं भी मिलके बैठ के हम लोग सीखें, एक दूसरे से बातें करें, देखें मार्केट में क्या पोजीशन बन सकते हैं, क्या डिफरेंट डिफरेंट तरह की प्रोबेबिलिटी है, क्या डेटा है, कैसे रिजल्ट वेरिएबल है। बहुत मजा आएगा, सीखोगे आप बहुत कुछ। ठीक है, मैं महीने में एक दो बार करता हूं, जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। तो इस पर्टिकुलर चीज को एनालाइज करने से पहले ये देख लेते हैं कि आज मेरा दिन कैसा गया। सो, जो लोग मुझे फॉलो करते हैं या कई लोग जो नए रोज रोज देखते हैं, तो हम लोग डेली डिस्कस करते हैं कि कैसे हम लोग ट्रेड किए, क्या क्या प्लानिंग बना। तो आज देखोगे तो मैंने कुछ किया ही नहीं, मतलब कुछ भी नहीं किया, no any trade at any cost. कल की ही पोजीशन सारी की सारी ऐड है, कुछ स्टॉक के अंदर मैंने खरीदा, कुछ स्टॉक को मैंने यहाँ पर बेचा। तो आप इसको देख सकते हैं कल वाली पोजीशन जैसे के तैसे। कल का वीडियो अगर आप देखोगे तो वही पोजीशन एज इट इज है, मैंने कुछ क्वांटिटी और लास्ट में ऐड करके मैं लेके गया हूं HDFC bank का, क्योंकि रिजल्ट थोड़ा अच्छा आया है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, अच्छे का साथ थोड़ा बुरा भी मिक्स है तो उसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। और देखो कल क्या होता है, मार्केट किस तरीके से बिहेव करता है, लॉस देता है, प्रॉफिट देता है, वो तो कल की बात है। अब सबसे पहले बैंक निफ्टी को एनालाइज करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग HDFC bank के रिजल्ट के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। अब देखो, वैसे मैं कोई बहुत बड़ा सीए वगैरह हूं नहीं, बहुत ज्यादा जूम हो गया क्या?
अब मैं वैसे कोई बहुत बड़ा सीए वगैरह हूं नहीं यार, तो मेरे लेमैन तरीके से जितना भी आपको मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूं उतना सीख लीजिएगा। मुझसे ज़्यादा उम्मीद मत रखिए कि मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें आपको बताऊंगा या बहुत फंडामेंटल चीज़ें बताऊंगा। जो मुझे साफ साफ लग रहा है, जो मुझे पढ़ा, जो रिपोर्ट आई है, वही मैं आपके सामने रखूंगा। हालांकि अभी पूरी की पूरी डिटेल छः बजे के बाद आएगी, लेकिन बहुत सारी चीज़ें आ गई जो अपने काम लायक हैं। तो यहाँ पर HDFC bank का रिजल्ट भी आएगा और कल के दिन हमारी एक्सपायरी भी है दोस्तों, ये दोनों याद रखिएगा, कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट इवेंट होने वाला है कल के लिए। अब देखो कॉन्टिन्यूअस मार्केट 13% का एचडीएफसी वेट रखता है निफ्टी के अंदर, ठीक है, और मैक्सिमम वेटेज रखता है बैंक निफ्टी के अंदर। तो कल बहुत डिपेंड करता है कि मार्केट के अंदर सेलिंग आएगी तो धड़ाधड़ आएगी, बाइंग आएगी तो धड़ाधड़ आएगी। तो कल का दिन इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि कल एचडीएफसी भी है जो कि सबका बाप इस समय हुआ पड़ा है बैंकिंग सेक्टर में, तो आपको पता ही है सबसे टॉप पे चल रहा है। इन केस अगर थोड़ा भी खराब चीजें हुई, कैसे भी हुई, तो जिस डायरेक्शन में मूवमेंट जाएगा ना उस डायरेक्शन में हमें भी बैठना पड़ेगा विथ हेल्प ऑफ डेटा। तो अभी देख लेते हैं कि रिजल्ट में क्या क्या आया। देखो एचडीएफसी बैंक ने आज जो रिजल्ट उसमें डाला है, अभी तक का सबसे खराब इनका नेट इंटरेस्ट मार्जिन आया, जो कि करीब करीब तीन से चार परसेंट घट चुका है। ये सबसे पहले मैं निगेटिविटी आपको ये बता रहा हूं क्योंकि इसके बाद सब पॉजिटिव होने वाला है, आपको मजा आएगा। देखिए इनका एडवांस ग्रोथ चौबीस हजार छह सौ तिरानवे बिलियन से बढ़ा है, जो कि अपने आप में बासठ दशमलव चार परसेंट होता है, और डिपॉजिट इनका अट्ठारह परसेंट से बढ़ा है। अब आप ये पूछोगे कि सौरभ भाई इनकी अर्निंग का क्या है, तो मैं आपको बता दूं एस्टिमेटेड अर्निंग को भी इन्होंने बीट किया है। तो एस्टिमेटेड अर्निंग को बीट किया है, इसका मतलब है कि बैंक के अंदर ग्रोथ है। कुछ चीजें जो निगेटिव हैं उनको समझ लेते हैं। तो देखो ये एचडीएफसी बैंक का रडार था। पहले क्या करता था एचडीएफसी बैंक, कहता था कि नहीं भैया मुझे तीन से चार किलोमीटर तक के रेंज में जितने भी बंदे हैं उनको एक्वायर करना है, ठीक है। अब एचडीएफसी बैंक ने क्या किया, इस रडार को छोटा कर दिया है। रडार को छोटा करने के बाद वो एक से दो किलोमीटर के बंदों को भी एक्वायर कर रहे हैं, जिसके लिए वो क्या कर रहे हैं, एक्सपेंड बहुत तेजी से कर रहे हैं। अब एक्सपेंड बहुत तेजी से कर रहे हैं तो एक्सपेंडिचर ज्यादा आ रहा है, एक्सपेंडिचर ज्यादा आ रहा है तो इसका मतलब क्या है कि ऑटोमेटिकली प्रॉफिट जो है कम होने को आएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात एचडीएफसी बैंक के रिजल्ट के साथ आपको यह सीखनी चाहिए कि इनके पास इतना एसेट है, इतना एसेट इनके पास हो चुका है कि अब ये सेल्फ डिपेंडेंट बैंक बन चुके हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि जो हमारा ये दो फैक्टर है ना, ये फैक्टर जो है कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन हमारा कैसे है, क्या है, ये अब मायने नहीं रखेगा, क्योंकि बैंक का पहली सबसे बड़ी है कि एसेट वाइज बैंक बहुत गुड हो चुका है, ठीक है। तो अब बैंक के अंदर कोई ऐसी बात नहीं है कि हमें डरना है या हमको डर के रहना है। तो एसेट मल्टीप्लिकेशन इनका बहुत अच्छा है। दूसरी चीज क्या है कि एनपीए जो है इनका थोड़ा सा घटा है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, ये भी अच्छी चीज है। तीसरी चीज क्या है कि जो रिटेलर्स के लोन बुक थे ना, जैसे लोन लेने की जो प्रोबेबिलिटी होती है, एक बैंक कैसे चलता है, आपको जितना वो लोन बांटेगा उतना ही ताकतवर वो बैंक बनेगा।
वो भी काफी अच्छा हुआ है। तो यहाँ तक तो चीजें सीख हैं, थोड़ा बहुत एक्सपेंडिचर्स हैं, थोड़ी बहुत चीजें आपको पता है फाइनेंशियल मार्केट में इधर उधर होती है। तो अगर अभी के लिए ओवरऑल डिस्कस किया जाए न्यूज कैसा है, तो मैं कहूंगा कि न्यूज पॉजिटिव है। किसके लिए? एचडीएफसी बैंक के लिए। अब इसको देखो दो तरीके से लिया जाता है मार्केट में। एक होता है कि क्या मार्केट ने पहले एक्यूमुलेट कर लिया और क्या कल प्रॉफिट बुकिंग आएगी, या दूसरी चीज क्या मार्केट ने अभी डिक्लाइन किया है और कल यहां पर शॉर्ट कवरिंग आएगी। ये दोनों चीज कल के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए कल का सेशन काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब चलिए एचडीएफसी बैंक के रिजल्ट के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एचडीएफसी बैंक ने इस क्वार्टर 33% की रोबस्ट ग्रोथ की, यानी 16,372 करोड़ का ग्रोथ हुआ है। और अगर हम लोग प्रीवियस क्वार्टर से इस क्वार्टर के ऊपर अगर हम लोग टोटल रेवेन्यू देखें तो 706 बिलियन की टोटल रेवेन्यू हुई है, जो कि पिछले क्वार्टर से काफी अच्छा है। गड़बड़ क्या है, एक तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो इनका था वो 3.4% से मिस हुआ, बट टोटल टोटल ये मार्केट के साथ है। यानी नेट इंटरेस्ट मार्जिन क्या है कि भैया इनको लग रहा था कि थोड़ा कम होगा लेकिन ये ज्यादा है, लेकिन मार्केट इसको पचा लिया है, अकॉर्डिंगली टू मार्केट है। नेट इंटरेस्ट इनकम जो है ये थोड़ा सा गड़बड़ कह सकते हो आप, क्योंकि 290 बिलियन का यहाँ पर आ, रखा गया था कि भैया इतना तो होना ही चाहिए, इतना तो लोन दे के यार कमा तो लो कम से कम, लेकिन आया कितना, सिर्फ 285 बिलियन, तो 5 बिलियन कौन देगा वो भगवान जाने। अब दो चीजें यहां से कंक्लूड करने वाली हो गई कि सौरभ भाई ये बताओ कि एचडीएफसी बैंक का जो रिजल्ट है वो कैसा है, अच्छा है या बुरा। तो देखो मैं आपको दो चीजें बताता हूं, जब भी किसी भी रिजल्ट को इवेलुएट करना होता है दो तरीके होते हैं। यहां पर रिटेलर्स क्या सोच रहा है, प्रमोटर्स क्या सोच रहा है, ऑपरेटर क्या सोच रहा है, एफआईआई क्या सोच रहा है। किसी के लिए रिजल्ट अच्छा होने पर बेचने का मौका होता है, किसी के लिए रिजल्ट अच्छा लेने का मतलब खरीदने का मौका होता है। तो ये सारे के सारे जो रिजल्ट आते हैं या जो भी चीजें आती हैं ये एक रिस्पेक्टिव टर्म होता है, और ये कभी भी आपको रात को सोते वक्त रिजल्ट कोई आया आपको बहुत खुश नहीं होना है, आपको मार्केट की परिस्थितियों को देखते हुए अपना मूड बदलना है, क्योंकि रिजल्ट अच्छे आने पर भी वो स्टॉक गिरता है और रिजल्ट खराब आने पर भी वो स्टॉक बढ़ता है। डिपेंड ये करता है कि क्या है अंदर की बात, कौन क्या करना चाह रहा है, बड़ा प्लेयर क्या करने की कोशिश कर रहा है। बट हाँ, ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो मैं यहां पर एचडीएफसी बैंक के रिजल्ट को गुड मानूंगा। दूसरी चीज, मेरा व्यू बुलिश रहेगा। तीसरी चीज, अकॉर्डिंग टू मार्केट मैं कल ट्रेड करूंगा। अब मार्केट के लेवल के ऊपर हम लोग स्थिति रखते हैं, क्या है, कैसे है, किस तरीके से काम करेंगे। तो एक छोटा सा व्यू आपको और दिखाता हूं। Among all the banking sector अगर आप देखो कि आज के दिन एचडीएफसी बैंक यहां पर पॉजिटिव में क्लोज किया और बाकी सारे बैंक निगेटिव टू फ्लैट यहां पर क्लोजिंग किए हैं। तो कहीं ना कहीं रिजल्ट का एक प्रेशर पहले से मार्केट को पता था। अब कल या तो दो चीजें हो सकती हैं, या तो कल यहां से रॉकेट बनेगा मार्केट या तो डाउन आएगा। इन दोनों चीजों को ध्यान से देखना।
अब हम कैसे ट्रेड करेंगे उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो कल का दिन देखो, इन चार्ट पैटर्न्स पर ज्यादा आपको नहीं रिलाई करना है, आपको सिंपली क्या देखना है, डेटा को पैक करके देखना है। डेटा क्या कि भाई HDFC bank के अंदर क्या हो रहा है, ठीक है, और सारे बैंक के अंदर क्या हो रहा है, बैंक के अंदर सच में खरीदारी हो रही है या बिक्री हो रही है। दूसरी चीज, अगर बैंक बढ़ रहे हैं तो स्मॉल कैप, मिड कैप, ये सब क्या कर रहे हैं, आईटी सेक्टर क्या कर रहा है, इन पर भी ध्यान देना है। तो दो चीजें मुझे यहाँ पर समझ में आती है कि अगर ये टॉप है और अगर ये रिटेस्ट करने के बाद मार्केट यहाँ पर ऊपर जाना चाहता है तो मार्केट के लिए जो पहला सपोर्ट होगा वो होगा 48,125 का, और जो ब्रेकआउट लेवल होगा वो होगा 48,590 का। ये दो लेवल मेरे लिए कल के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए मार्केट आज जहां पर क्लोजिंग दिया है वहां से मार्केट कल फ्लैट खुलता है, गैप अप खुल के वहीं रुकता है, तो फिर यहां पर मुझे अड़तालीस छह सौ का टारगेट देखने को मिल सकता है। और अगर मार्केट ने कल 48 गैप अप करने के बाद 48,590 का यहां पर लेवल ब्रेकआउट करता है, 48,000 कितना बोल दिया मैं, 48,590, ठीक है, अगर ये ब्रेक करता है तो फिर से 48,750 का और दूसरा टारगेट मिल सकता है 48,900 का। ये दो टारगेट आपको कल के दिन यहां पर दिखेंगे। लंबे टारगेट्स हैं। इसका मेन रीजन ये है कि देखो, एक बैंक अच्छा करेगा ना तो उसको पकड़ते हुए सारे आ जाएंगे। ये, ये सिस्टम बना के रखो आप। दूसरी चीज, नेगेटिविटी हम तभी देखेंगे जब मार्केट कल के दिन 48,1020 को, क्या लिख रहा हूं, 48,120 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा, जो कि आज की क्लोजिंग के आसपास का लेवल है। अगर अड़तालीस एक सौ बीस के नीचे नीचे मार्केट रहने लगता है तो फिर समझ लो कि रिजल्ट को पंप कराया गया है, कुछ दिक्कत है और मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ पर 100, 150, 200, 300, 400 पॉइंट का फॉल यहाँ पर दे सकता है। तो दोनों के लिए तैयार रहो, फॉल वर्सेस रॉकेट, ठीक है, वो तो कल ही पता चलेगा। इसीलिए मैं आपको हमेशा एक चीज सिखाता हूं कि कभी भी प्री एज्यूम करके मत रखो कि आपको मार्केट के अंदर कल स्काई रॉकेट का ट्रेड लेना है या डाउन साइड का। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं दोस्तों, आज पहली बार मेरे सामने HDFC bank का रिजल्ट नहीं आ रहा है, पहले भी आया होगा, मैं बहुत पहले से यहां पर हूं, लेकिन होता हर बार कुछ ना कुछ यूनिक है। तो इस बार मैंने सोचा कि यूनिकनेस को गया तेल लेने, मैं रहूंगा मार्केट के अंदर और भैया मैं करूंगा अपने हिसाब से ट्रेड। बाकी कल आप सबको आमंत्रित कर रहे हैं हम 3 से 4 घंटे के स्पेशल लाइव सेशन में, जहां पर हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, इन्हीं सारे फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे। और इसके बाद ना ये भले 3 से 4 घंटे का सेशन रहेगा, लेकिन आपको लर्निंग के लिए बहुत पावर पैक चीजें मिलेंगी, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, या तो आप Telegram से भी जाके रजिस्टर कर सकते हो। बाकी मैं मिलता हूं आपको क्लास के अंदर कल 9:30 AM से लेके।
वन पी एम तक, ठीक है। And yes, with due respect, I am not SEBI registered entity and do not try to come और ये सोच के कि भैया यहाँ पर कॉल टिप्स मिलेगा। No, just a simple market decoding, market observation, कैसे काम करना है कैसे नहीं करना है, इसके बारे में pure learning class. Thank you, have a great day, जय श्री राम।